Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मैं हमेशा कुछ ना कुछ सोचता रहता हूँ, तुम हमेशा कुछ ना कुछ बोलती रहती हो, वो हमेशा कुछ ना कुछ खाता रहता था, उससे हर वक्त कुछ ना कुछ चाहिए होता है। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम यूज़ करते हैं कुछ ना कुछ का, इनको english में बोलने के लिए समथिंग और द अदर इसका यूज़ किया जाता है, जिसका मतलब होता है कुछ ना कुछ। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट के बाद अगर हेल्पिंग वर्ब है सेंटेंस में तो सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है। इसके बाद मेन वर्ब आती है जो कि टेंस के अकॉर्डिंग किसी भी फॉर्म में हो सकती है। इसके बाद समथिंग और द अदर आता है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं अगर बचते हैं तो। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मैं हमेशा कुछ ना कुछ सोचता रहता हूँ। I am always thinking of something और द अदर, या फिर I keep on thinking of something और द अदर ऑलवेज। तुम हर वक्त कुछ ना कुछ बोलती रहती हो। You keep on speaking something और the other all the time. You keep on speaking something और द अदर ऑल द टाइम। वो हर वक्त कुछ ना कुछ खाता रहता था। He used to eat something or the other all the time. He used to eat something or the other all the time. उसे हमेशा कुछ ना कुछ चाहिए होता है। She always needs something or the other. She always needs something or the other. वो हमेशा कुछ ना कुछ करती रहती थी। She always used to do something or the other. She always used to do something or the other. तुम हर वक्त मुझसे कुछ ना कुछ छुपाते रहते हो। You keep on hiding something or the other from me all the time. You keep on hiding something or the other from me all the time. हम इस बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। We will definitely do something or the other about this. We will definitely do something or the other about this. कुछ ना कुछ तो खा लो। Eat something or the other. Eat something or the other. अब एक सेंटेंस आपके लिए, अपने शहर के बारे में मुझे कुछ ना कुछ तो बताओ। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।